गुड मॉर्निंग इस्टुरेंट्स हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन पढ़ रहे थे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का कब यूज होते हैं इसका मतलब है निजबाचर तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज जब किया जाता है जब sentence में object एक subject के समान हो मैंने आपको बताया भी था इसमें देखिए यहाँ पर personal pronoun है और यह reflexive pronoun है तो इसको कैसे change किया जाता I myself में You singular है तो yourself You plural है तो yourselves He himself, she herself, it itself, we our selves और दे, them selves तो यह क्या है इस तरीके से हम इसको exercise करेंगे यह वाली यह reflexive pronoun की इसमें देखिए फरस्ट है पवन और माया ने यह प्रोजेक्ट खुद किया दूसरा है I wondered about that myself मैं खुद उसके बारे में सोंसता था थर्ड है आदित हर्ट हिमसेल्फ प्लेंग होकी आदित ने खुद हौकी खेलते हुए चोट लगाई 4 नमबर है The calculator will turn itself off when it is not being used calculator का use ना होने पर where स्वयम बंद हो जाता है तो calculator क्या है नूटर जेंडर है तो यहाँ पर itself यूज़़गा है 5 नमबर है Make sure you clean yourself up before the party starts तो यहाँ पर क्या है Make sure, sure हो यह मतलब सुनिक्षित करें कि आप party शुरू होने से पहले खुद को, खुद मतलब clean हो जाएंगे, साफ हो जाएंगे खुद नैना dusted herself off before she got back on the horse घोडे पर वापस आने से पहले नैना नैना खुद धूल से dust से भर गई मतलब dust उसके उपर लग गई You and I have to ask ourselves that question तुम्हें और मुझे खुद से ये question पूछना होगा, करना होगा या तो क्या है यहाँ पर ये plural है I, you and I, तो यहाँ पर क्या है Our silps होगा Do you boys think you can handle this your silps तो यहाँ पर भी क्या है boys plural है तो क्या आप लड़कों को लगता है कि आप खुद को समा सकते हैं खुद को handle कर सकते हैं तो ये आप exercise को book में करेंगे सभी बच्चे कल exercise को कराएंगे भी number को आप इसको fill करिए आज book में और इसको copy पर भी करेंगे सभी बच्चे Thank you everyone